हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? बढ़िया, मस्त रहिए, चुस्त रहिए और एंटरटेनमेंट का मज़ा लेते रहिए। कहते हैं ना कि अगर आपका शो अच्छी टीआरपी दे रहा है तो उस प्रोड्यूसर, चैनल, जो सितारे हैं या जो भी उससे शो से जुड़े हुए हैं वो काफ़ी पॉपुलर हो जाते हैं। और यदि आप मोस्ट पॉपुलर प्रोडक्शन के साथ जुड़े हुए हैं और उसके बाद टीआरपी नहीं निकाल रहे हैं तो प्रोडक्शन की पोजीशन तो डाउन होती ही होती है, साथ में सितारों की भी पोजीशन डाउन होती है। ऐसे में प्रोडक्शन उन्हीं सितारों को फिर अपने नए शो में लेते हुए कतराते हैं कि अच्छी टीआरपी तो नहीं निकाली थी, फिर कैसे लें। और अगर शो को ज़्यादा ही खींच दिया जाए तो फिर तो शो की टीआरपी कम ही होनी है। हम बात करेंगे ekta kapoor की, तो ekta kapoor के शो सबसे ज़्यादा खींचे जाते हैं। ऐसे में ekta kapoor को ये सोचना चाहिए कि अब जो है ओटीटी का ज़माना आ गया है, सभी के हाथों में मोबाइल आ गए हैं, तो ऐसे में उन्हें अपने शो की स्पीड थोड़ी सी तेज कर देनी चाहिए, जो कि Ekta Kapoor most popular list में गिनी जाती है या टीवी इंडस्ट्री की क्वीन कहा जाता है। उन्होंने ही जो है स्टार प्लस या अदर चैनल को बहुत मोस्ट पॉपुलर शो दिए हैं और ऐसे में उनके शो को पसंद भी किया गया है। उनके अगर पुराने शो को देखा जाए तो आज के नए शो कुछ भी नहीं है उनके सामने। उनके जो पुराने सितारे हैं उनकी एक्टिंग या फिर उनकी कहानी ऐसी ज़बरदस्त होती थी। तो आज की डेट में एकता को अपनी सोच के साथ जो है चेंज करने होंगे अपने टीवी शो भी। ऐसे में एकता के काफ़ी शो जो हैं तैयारी पे हैं, लास्ट शूट पे। ऐसे में एकता जो है जल्दी से शो बंद नहीं करती है, फिर चाहे टीआरपी डाउन हो या इनकम लॉस में हो, वो चला कर ही रखती है। उसे पता है कि अगर मेरे 10 शो में से 7 शो अच्छा रिस्पॉन्स कर रहे हैं और 3 बिल्कुल नहीं कर रहे हैं तो उस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। लेकिन अगर लगातार उनके शो इनकम डाउन करते चले जाएं तो फिर शो तो लास्ट शूट करेगा ही। तो ऐसे में मैं बात करने वाली हूँ ekta kapoor के कलर पे। आप beqaboo देख रहे हैं, parineeti देख रहे हैं, dharampatni देख रहे हैं, nagin देख रहे हैं। भाई लगता है कलर भी अब जाए ekta kapoor का नाम ही जपने लगा है। जी टीवी तो जपता ही है, अब लगता है कलर भी जपने लगा है। कलर को थोड़ा सा होश आया तो उसने molki को तुरंत हटा दिया, लेकिन अभी भी 4 शो जो है रनिंग में है। ऐसे में वीकेंड के 2 शो हैं, बाकी जो मंडे टू फ्राइडे उनके शो हैं dharampatni और parineeti, दोनों की स्टोरी फैंस को पसंद नहीं आ रही है। अब तक parineeti में राज सामने नहीं आया कि एक ही आदमी दोनों लड़कियों को धोखा दे रहा है।
कब से ये शो शुरू हो गया है, ना जाने इसके कितने एपिसोड हो गए हैं। ऐसे में शो की सर्चिंग टॉप टेन में बिल्कुल नहीं होती है, फिर चाहे जितने भी प्रोमो दे दिए जाएं, क्योंकि इसका फर्स्ट प्रोमो आने से जो है फैंस काफ़ी खुश थे, लेकिन शो में ऐसा कुछ नहीं दिखाया गया, इसीलिए इसे फ्लड प्रोमो में डाल दिया गया। लेकिन अगर बात करें आपके dharampatni की, जब से शुरू हुआ है एक मैरिज ट्रैक ही दिखा रहे हैं, इसके अलावा कुछ भी नहीं है। तो ऐसे तो अगर एकता के शो चलते रहे तो ना जाने हर हफ्ते हर महीने नए शो लॉन्च करेंगी और कब टाटा बाय कर जाएंगे पता ही नहीं चलेगा। या तो उन्हें राइटर चेंज करना चाहिए या दुनिया की सोच के साथ अपनी सोच को लगाना चाहिए। तो हम बात करने वाले हैं nagin और beqaboo की, जो कि कल जो है महासंगम दिखाया गया, जहां पे फैंस काफ़ी एक्साइटेड थे महासंगम को लेकर। ऐसे में एकता ने सोचा कि दोनों शो को एक साथ लोग देखेंगे तो टीआरपी इंक्रीज ही होगी। हमेशा ही महासंगम से टीआरपी इंक्रीज होती है, ये तो आपको पता ही है। लेकिन आपको बता दें nagin की स्लॉट 41, 42 निकल कर आई है, तो क्या उम्मीद करते हैं आज की टॉप महासंगम से। और बात करें beqaboo की, तो beqaboo की 35, 38 निकल कर आई है। ऐसे में दोनों का अगर महासंगम का देखा जाए तो 51, 52 कहलाया गया है। अगर महासंगम का देखा जाए तो दोनों को ऐड करके 51, 52 दिया गया है और nagin 40 की लाइन में है और beqaboo 30 की लाइन में है। तो ऐसे में जो है न्यूज़ आ चुकी है कि जो है नेक्स्ट मंथ बीच में ही ये शो बंद कर दिए जाएंगे। एकता के ये पहली बार ऐसा नहीं हो रहा है कलर पे, molki भी बीच में ही बंद कर दिया, नो हैप्पी एंडिंग नो कुछ, बस सीधा ऑफ एयर। आप जो है bade ache lagte का भी आज लास्ट शूट हो गया है। अब जो है dharampatni का नंबर लगने वाला है। मोस्टली जो है नए शो अपना प्रोमो नहीं दे रहे हैं, क्योंकि उन्हें लगता है आईपीएल के आने से जो रनिंग शो हैं वही अच्छी टीआरपी नहीं दे पा रहे हैं। चलिए भाई, जिस प्रोडक्शन ने बात सोची है बहुत दिमाग लगाकर सोची है। dharampatni को कुछ टाइम मिल जाएगा। ऐसे में dharampatni से 1.4 मांगा हुआ है, इतनी टीआरपी तो उसको देना पड़ेगा ही भाई, मोस्ट पॉपुलर सितारे और रश भी सबसे ज़्यादा रहता है। ऐसे में एकता के काफ़ी शो टाटा बाय करने को तैयार है। उधर yeh hai chahtein पे भी खतरा लटक रहा है भाई, राजन शाही की नज़र पड़ चुकी है अब 10:30 पे। अब जो है yeh hai chahtein को काफ़ी बड़ी बाजी मारनी है, राजन शाही की नज़र से बचना है। तो ऐसे में आपको क्या लगता है एकता अपने शो की कहानी वही रखने वाली है, कुछ चेंज नहीं करेंगी या फिर डूबती नैया को बचा लेंगी? कमेंट करके जरूर बताइए। बाकी जानकारी के लिए डियर लाइक सब्सक्राइब दोनों बनता है।